दोस्तों सर्दियों में क्या होता है ना, हमारे चेहरे की जो ड्राइनेस है, dead skin जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है चेहरे पे। दोस्तों आज की वीडियो में ना मैं आपके साथ में एक, एक ऐसा फेस पैक शेयर कर रही हूँ जिसका इस्तेमाल करते ही आपकी स्किन जो है बहुत तेज़ी से सॉफ्ट होना शुरू हो जाएगी और दोस्तों आपकी स्किन को बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा इस फेस पैक का। दोस्तों इसके लगाते ही आपकी स्किन को बहुत ही अच्छी से चमक मिलना शुरू हो जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा dead skin है या फिर छोटे छोटे ब्लैकेट और वाइटेड आपकी स्किन पर हो रहे हैं तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपकी स्किन से खत्म होगी। साथ ही साथ एक्ने Pimple की जो परेशानी है आपके चेहरे पे वो इसके इस्तेमाल से खत्म होना शुरू हो जाएगी। और अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे हैं या फिर पिगमेंटेशन की निशान है ना आपके चेहरे पर, तो ये प्रॉब्लम भी आपके चेहरे से खत्म होना शुरू हो जाएगी। दोस्तों ये जो फेस मास्क है ना, आप इसका इस्तेमाल वीक में 3 दिन करें, आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से ग्लास साइन मिलेगी, आपकी स्किन की खोई हुई चमक जो है ना वो वापस आना शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। आज का ये जो फेस पैक है ना, हमने किस तरीके से रेडी किया है और किस तरीके से इसका एप्लीकेशन अपने चेहरे पर करना है और कितने समय के लिए करना है, तो दोस्तों इसके लिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक वीडियो को जरूर दीजिएगा। दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार आकर मेरी वीडियो को देख रहे हैं और ऐसी ही यूजफुल रेमेडीज में आप इंटरेस्ट रखते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी यूजफुल रेमेडीज आपके साथ में शेयर करती रहती हूँ मैं अपने चैनल पर। दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है, इस रेमेडी को बनाने के लिए एक बाउल लेना है, क्लीन बाउल यहाँ पर आपको चाहिए होगा। और इसमें दोस्तों आपने क्या करना है, एक चम्मच के आसपास यहाँ पर आपने चावल का आटा डालना है। चावल का आटा जो होता है ना दोस्तों, हमारे चेहरे को बहुत अच्छे से लाइट बनाने में, ब्राइट बनाने में और स्किन को टाइट करने में हमारी बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। इसके इस्तेमाल से हमारी स्किन पे बहुत ही अच्छा स्क्रब होता है, जिससे हमारे स्किन का ब्लैकेट और वाइटेड की जो प्रॉब्लम है या फिर एक्ने की प्रॉब्लम स्किन से खत्म होती है। ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को बहुत तेजी से हल्का करता है, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में विटामिन सी होता है जो चेहरे को बहुत अच्छे से लाइट ब्राइट बनाने में हमारी मदद करता है। साथ ही साथ हमारे चेहरे की जो dead skin है ना, वो स्किन से खत्म करता है। दोस्तों आपने क्या करना है, यहाँ पर नेक्स्ट जो लेना है, इसमें लेना है दोस्तों आलमंड ऑयल। आपने आधा चम्मच के आसपास यहाँ पर आलमंड ऑयल डालना है, जो कि आपके चेहरे के एजिंग साइन को खत्म करेगा, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम को खत्म करेगा और चेहरे पे पिगमेंटेशन की, झाइयों की, झुर्रियों की प्रॉब्लम है तो उसको खत्म करेगा। दोस्तों इससे आपके चेहरे की चमक जो है बहुत तेजी से बढ़ना शुरू हो जाती है और दाग धब्बे बहुत तेजी से हल्के होना शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट इसमें जो आपने डालना है ना, वो डालना है आपने 1 से 2 चम्मच आप यहाँ पर कच्चा दूध डालिएगा। कच्चे दूध में बहुत अच्छी मात्रा में लैक्टिक एसिड होता है जो स्किन को डीपली क्लीन करता है, पोर्स को अंदर से क्लीन करता है, जिसकी वजह से चेहरे की छुपी हुई गंदगी जो है ना वो तेजी से निकलती है और चेहरा जो है डीप क्लीन होना शुरू हो जाता है। इसके साथ साथ चेहरे पे जितनी भी धूल डर्ट है या फिर चेहरे पे कालापन है ना दोस्तों, इससे बहुत तेजी से निकलना शुरू हो जाता है और हमारे चेहरे के दाग धब्बों को तेजी से हल्का करता है। इसके साथ साथ हमारे चेहरे को बहुत ही अच्छे से निखारने का भी काम करता है कच्चा दूध। यहाँ पर आपने कच्चे दूध का ही इस्तेमाल करना है दोस्तों।
अब दोस्तों आपने नेक्स्ट इसमें जो डालना है ना वो पिंच ऑफ टर्मरिक आपने इसमें डालनी है। वाइल्ड टर्मरिक का आपने यहाँ पर यूज़ करना है। अगर आप किचन हल्दी का भी यूज़ कर सकते हैं इसमें, बट बहुत थोड़ी क्वांटिटी में यहाँ पर किचन हल्दी को लीजिए। हल्दी जो होती है ना दोस्तों, उसमें बहुत ही अच्छे से एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो स्किन को बहुत तेजी से एक्ने पिंपल रहित बनाती है। स्किन पे किसी भी तरह का ब्लैक हेड, व्हाइट हेड या फिर मुहासों की परेशानी को बहुत तेजी से खत्म करती है। दोस्तों इसके इस्तेमाल से हमारे चेहरे का ग्लो तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ दाग धब्बे तेजी से हल्के होना शुरू हो जाते हैं और हमारी स्किन को अंदर से चमकदार बनाने में हमारी बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। स्किन की ऑलमोस्ट सारी परेशानी जो है ना टर्मरिक की यूज से खत्म होना चाहती है, क्योंकि बहुत ही अच्छी मात्रा में इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो किसी भी तरह का इन्फेक्शन स्किन से होता है उसको क्लीन करता है स्किन के अंदर से। अब दोस्तों आपने नेक्स्ट इसमें जो डालना है वो डालना है इसमें आपने शहद। आपने आधा चम्मच के आसपास इसमें शहद डालना है जो कि आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करेगा, स्किन पर जितने भी दाग धब्बे हैं उनको हल्का करेगा और आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगा, डीपली हाइड्रेट करेगा और साथ ही साथ दोस्तों आपकी स्किन पे जितने भी एजिंग साइन की प्रक्रिया है ना उसको धीमा करेगा। आपने दोस्तों क्या करना है, इसको बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर मिक्स कर लेना है। अगर यहाँ पर ये थोड़ा सा दोस्तों अगर लिक्विडी हो जाता है ना, एप्लीकेशन करने में अगर यहाँ पर आपको दिक्कत आती है, इस तरीके का हो जाता है, तो, तो आप इसमें चावल का आटा जो है ना थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस तरीके का पेस्ट होना चाहिए कि ये आपके स्किन पर अच्छे से अप्लाई हो सके, फेस पर ये टपके ना। तो अच्छे से इसका एप्लीकेशन आपने क्या करना है, अपने फेस को वॉश करने के बाद करना है। आप इसको वीक में 3 दिन इस्तेमाल करेंगे। आपने क्या करना है दोस्तों, इसको सारे फेस पे अच्छे से लगाने के बाद इसको क्या करना है, हल्के हल्के हाथों से मसाज देनी है अपने नोज एरिया में, अपने चीन एरिया में और दोस्तों चीक एरिया पे, फोरहेड एरिया पे भी कई कई दाने हो जाते हैं तो फोरहेड पे भी अच्छे से आपने मसाज देनी है। सारे फेस पे अच्छे तरीके से इसकी मसाज 1 से 2 मिनट तक आपको करनी है, बिल्कुल लाइट हाथों से। टाइट हाथों से इसकी मसाज ना कीजिएगा क्योंकि चावल के आटा जो होता है वो थोड़ा हार्ड होता है, तो इससे क्या है स्किन पे रैशेस बढ़ने का डर होता है, तो इसलिए बहुत लाइट हाथों से आपने क्या करना है, स्क्रबिंग करनी है अपने चेहरे की। जब आप अपने चेहरे की स्क्रबिंग अच्छे से कर लेंगे तो आपने क्या करना है दोस्तों, थोड़ा सा और पेस्ट लेकर इसको अच्छे से अपने चेहरे पे सूखने देना है जब तक ये अच्छे तरीके से ना सूख जाए। हो सकता है ये आपका पैक जो है वो सूखे ना, क्योंकि इसमें आपने शहद डाला है जो कि अच्छे से ड्राई नहीं होता, तो आप इसको एटलीस्ट 15 मिनट तो अपने चेहरे पे ज़रूर रखें। 15 मिनट रखने के बाद आप अपने चेहरे को वॉश कर लें नॉर्मल पानी के साथ में। आपका चेहरा जो है ना दोस्तों बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ हो जाएगा और आपके चेहरे की जितनी भी गंदगी है ना वो निकल जाएगी। और दोस्तों आप इसका इस्तेमाल वीक में 3 दिन करें। अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा ब्लैक एंड वाइटेड है, एक्ने की प्रॉब्लम है, तो ये प्रॉब्लम आपकी तेज़ी से ख़त्म होगी। अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा dead skin जमा हो चुकी है तो वो बहुत तेज़ी से क्लीन होगी। दोस्तों अगर ये रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस पैक को ज़रूर अप्लाई कीजिए अपने चेहरे पे और इसके बेनिफिट आपकी स्किन को क्या मिले हैं, क्या रिजल्ट आपको मिले हैं, एक वीक इसका इस्तेमाल करके आप मेरे साथ में ज़रूर अपना एक्सपीरियंस जो है वो शेयर करिए, इससे मेरा भी मोटिवेशन बढ़ेगा ऐसी ही यूजफुल रेमेडीज़ को आपके साथ में शेयर करने के लिए। दोस्तों यहाँ पर मैं अपनी वीडियो को एंड करती हूँ, मिलती हूँ आपसे नई यूजफुल रेमेडी के साथ में। जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।